जब बड़े बड़े समपादकों के सवाल का इस्तर कब सोते हैं और कब खाते हैं से नीचे नहीं गिर पा रहा था तब एंकर को बदलकर एक्टर लाया गया तब पूछा कि आम कब खाते हैं जब आप कब खाते हैं कब सोते हैं कब जाते हैं नहीं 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 प्रक्रिया से चलिए मैं प्रक्रिया से बता रहे हुँ जब बड़े-बड़े संपादकों के सवाल का इस्तर कब सोते हैं और कब खाते हैं से नीचे नहीं गिर पा रहा था तब एंकर को बदलकर एक्टर लाया गया तब पूछा कि आम कब खाते हैं यह भारत का मीडिया है आप इस सरजमी की मिटी धूल कंड पेड पौदे हर चीज़ पर फक्र कर सकते हैं मगर 2014 के बाद के मीडिया पर आप फक्र करी नहीं सकते हैं तो भारत के मीडिया ने आम लोगों के सवाल पूछने का आत्न विश्वास तोड़ दिया तो सत्त से डरने वालों की तदाद भारत में बढ़ा दी गई और भारत का मीडिया इसके बीच धीरे धीरे खुद भी खत्म होने लगा संपादक और एंकरों को जब निकाला गया तो मीडिया के एक हिस्से में खुशी जाहिर की गई आस्ट्रेलिया में आपने देखा कि एक जनरलिस्ट के घर पे चापे पड़े तो सारे अख़बारों ने मिलकर एक दिन तैय किया और प्रतिरोत किया या कल को मुझे भी निकाल दिया जाएगा तो कोई दूसरा एंकर प्राइम टाइम में एंकरिंग कर रहा होगा अंग्रेजी वाला की सही हुआ निकाल दिया हिंदी वाले को कि भारत का मीडिया इतना एंटी पीपल कैसे हो सकता है लोग तांतरिक सवालों के साथ खड़ा रहने वाला मीडिया अगर होता तो इसके लेकर अलग-अलग पहलूँ के बारे में बात करता बताता अगर इसमें कुछ संभाव ना है उसको नजर आ रही है वो भी बताता इसमें कुछ लोगों के अपमान लोगों की परशानिया नजर आ रही है तो वो भी बताता हदस कर हादसे में कई लोग मर गया सम्में उनकी चर्चा नहीं हुई ये पहला मोर्चा है ये जो मीडिया है आप इसके खत्रे को समझेए आप अभी भी उसे पुराने मुल्यों से पुरानी उसकी कमाई से इसको देख रहे हैं मगर इसका काम बदल गया है 1906 में जब दक्षिन अफरीका में नई पर्मिट की विवस्था आई थी ट्रांसवाल शहर में कि अंगुठे का निशान देना पड़ेगा और जब मांगेंगे तब दिखाना पड़ेगा तो गांदी जी खिलाफ हो गए और गांदी जी के साथ साथ एक हाजी हबीब मिया थे वो भी खिलाफ हो गए तो सभा होई इसी तरह की सभा होई तेरह हजार भारतिय थे लेकिन तीन हजार लोग आए तो हाजी हबीब ने कहा कि हम इश्वर की शपत खाते हैं कि हम इस पर्मिट को नहीं मानेंगे तो गांदी जी ने कहा कि ये बहुत बड़ी बात है हम ऐसे नह सबस्था को नहीं मानेंगे और वहां से सत्याग्रा की शुरुवात होती है उस गांधी के भारत में एनर्सी और इस तरह के पर्मिट को लेकर क्या रवाईया है आप अपने आप से पूछिए वो दोनों गुजरात के थे ये दोनों भी गुजरात के हैं किसी को नीन भी आ क्या ये मीडिया हमारे लोकतंत्र का निगेबान है खुद सोचिए तो ये दो टेस्ट में भारत का मीडिया फेल हो गया कि वो लोकतंत्रिक है फेल तो वो सुधा भारदवाज के केस में भी हो गया था कि जब उन्होंने खुद से उनको अपरादी बताना शुरू कर दिया क्या क्या नहीं कहा गया सुधा भारदवाज के बारे मीडिया की कलपना में ये बात है कि वो मानवादिकार के लिए लड़ेगा लेकिन भारत का मीडिया मानवादिकार की कलपना के खिलाफ लड़ता है और कहता खुद को चौथा खंबा है काम सरकार के डंडे जैसा करता है वहाँ भी मीडिया फेल कर गया इस मीडिया ने हमारे भीतर की लोक तंत्रिक्ता को इतना खत्म कर दिया है कि हम अब चुप रहना सिख गए हैं और इतना डर गए हैं कि एक कवरेट से और एक लेग से हमें लगता है कि हम हमारा मुल्क भर भरा जाएगा कोई खिलोना थोड़ी है कि कोई लेके चला जाएगा यहां से यह जमीन तो यहीं रहने वाली है हम रहें या ना रहें तो इस बात में भी आपका मीडिया जो है हिंदुस्तान का यह साबित हो गया कि यह आगे अब कभी लोगतंत्र के लिए खड़ा नहीं रहने वाला है यह खतरनाक औजार है आपके सामने इस बात को समझ लिजी आप इसलिए आप देखे हों कि जब 2014 का एक्जिट पूल आ रहा था तो अर्णव गोस्वामी और देश्मू की दोनों दोड़े दोड़े आ रहे थे उसको लिए मैं लगा इस सेट पर क्यों दोड़े आ रहे हैं वैं ऐसा लग रहा है एक्जाम का कुश्चन लेके भागे जा रहे है वो अखमारों में नहीं रहता है निउस चैनलों में नहीं रहता है वो खुद को जनता के विवेक में वो खुद को जनता के विवेक के उन कोनों में बचा कर रखता है जहां कोई चीखने वाला रास्टवादी एंकर नहीं होता उन सिपाहियों की कोई हमदर्दी नहीं है उन सिपाहियों की तकलीफ के बारे में ये मीडिया बात नहीं करता है कभी उनके घरों में नहीं जाता कि उनके बच्चों के साथ क्या हो रहा है वो मच्छर और मलेरिया से मर जा रहे उनकी बात नहीं करता है। लेकिन उनका इस्तमाल करके एक तरह का एक मेजरिटरियनिजम आपते थोप रहा है। तो आपको लगता है कि इसके बाहर तो कोई तरक नहीं है इसके बाहर तो लोगों में संवेदना नहीं बची है और इसके बाहर तो लोग बचे नहीं है। लोग वैसे ही हो गए हैं जैसे ये बकसे में बैटे वे लोग हैं। और ये लगतार हर दिन हर रात हो रहा है तो इसके भीतर भी क्या हो रहा था कि मीडिया के भीतर भी लोग डरना शुरू कर दिया, पत्रकारों ने अपनी नौकरी बचाने की प्रक्रिया शुरू कर दी, खबरें छोड़नी शुरू कर दी, खबरों तक पहुंचने का जो काम था वो छोड़ दिया उन्होंने, तो पत्रकार डर दरग है आप किसी भी पत्रकार को फोन करो वो डर गए एक डरा हुआ पत्रकार लोक तंत्र में अदमरा नागरिक पैदा करता है अ Genesis गजेन और अपने वहीतर लोक तंत्रिक्ता को बचानी कि यह तो आपको इस श्मंत्रय योगी आदित नात बहुत बड़ा कोई फैसला करने वाले और स्क्रीन पर लिखाओ आता हरे रंग में फैज़ाबाद फिर वो चेंज करता है भगवा रंग में आयुध्या आप बहुत्या को भगवा ही लिख लो लेकिन हरा से भगवा चेंज कर रहो ता आप खेल कर रहे हो आप तो इक तरह से जो चैनल है कभी भारत का जो मीडिया है इस तरह से ऐलानिया तोर पर भारत का मीडिया सामप्रदाइक नहीं था जब मीडिया ऐलानिया तोर पर सामप्रदाइक हो जाए तो वो लोगतंत्र हो ही नहीं सकता है आपको सबसे पहले अगर भारत के लोगतंत्र को खत्रे में कहीं देखना है तो कहीं और नहीं तेलिवीजन चैनल और अख़बारों के पंडे में नजर आ जाता है इतने डरे हुए लोगों के वीज में कोई 54 प्राइस का बिजनेस कैसे कर ले रहा है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा है भारत का जो लोगतंत्र है वो अरजित लोगतंत्र है हम सब ने इसको कई मोर्चे पर अरजित किया है दलितों ने अपने लिए एक अलग मोर्चे पर इसे अरजित किया संख्यकों ने अरजित किया सब ने अपनी अपनी लड़ाईया लड़कर इस लोगतंत्र में कुछ ना कुछ अरजित किया है और उस सारे अरजित लोगतंत्र को खत्म करने के लिए ये इनकी भाशा बदली है जिस भाशा में हिंसा है दे भाशा में भी हिंसा है मैंने खराब से खराब एंकर देखा था तलवार के साथ एंकर नहीं देखा था तलवार लेकर रिपोर्टर और एंकर फोटो की चा रहा हैं इस भारत में और जो सुचना प्रसारंड मंत्री हैं उनको नजर नहीं आया उनको लाइसेंस की बात नहीं आई या तो वो दोर आ गया जिसका नाम नहीं लेना चाहता हूं या उसके लाने की तैयारी हो रही है आधी मिल वो क्रॉस कर चुका है इसलिए आप इन सब चीजों को समझे नए तरीके से इस मीडिया को देखिए जो आप पहले इस तरह से देखते आये हैं वो एक तरीका आप नहीं है बाद में एंकर पुषता है लेकिन आप आप देखिए आपका एक किसी पाकिस्तान के साथ फोटो खिच जा है तुरंत कहेगा कि जे न्यू वाला एंटी नैशनल हो गया लेकिन ये साथ एंकर जो है रोल पाकिस्तान के किसी आदनी को बिठा के डिबेट कर रहा होता है ये इनका देश प्रेम है भारत में 500 रुपया किलो हो गया चिंता नहीं पाकिस्तान में 100 रुपया किलो टमाटर मिल रहा उसकी चिंता है तो खोल लो अपना ब्यूरो वहीं जाकर अगर आपको गौहाटी में ब्यूरो नहीं है भुबनेशोर में ब्यूरो नहीं है तो इसलामाबाद में खोल लीजिए आप तो ये पूरा पेट्यार्खी का मीडिया ये डेमोक्रेसी का काम करी नहीं सकता है इसके समझ के बाहर की बात है हम वतन हैं और हम सब एक जालिया देते हैं उनको भी माफ कर दीजिए जो तलवार उठाया है उसको भी माफ कर दीजी होते तो यहीं करते हैं लेकिन ठीक है ये दुख की बात है कि वो गोटसे को ट्रेंड करा दे रहे हैं और उनमें से कई ट्रेंड कराने वालेओं को सरकार के मंत्री फॉलो करते है दुख की बात हमारे प्रधान मंत्री भी करते हैं वाइबरेंट मीडिया होता तो फूछता है कि सर आप अपना फॉलोवर का जरा चेक कर लिजे गलती से कहीं आपने कर लिया होगा हो सकता है जान बुचके नहीं किया हो गलती से भी कई बार हो जाता है बाद में आदमी निकल गया बदल गया उस टाइप से तो इस तरह की चीजें हैं कि हमारे लोग तंत्री की सक्रियता जो है वो अलग-अलग चीजों से बनी रहेगी जब लगेगा कि नियाइपाली का जुग गई है लोग खड़े हो जाएंगे इसलिए कोट के जुग जाने से इतना मत दरा कीजिए देखा कीजिए कि लोग कहां खड़े हैं वहाँ जाकर खड़े हो जाये कीजिए जय हैं नमस्तार